Hello guys welcome back to Automotive Aspects मैं आपका फ्रेंड किशन मिश्रा और आज मैं लेके आ गया हूँ आपके लिए Creta facelift 2024 मॉडल सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट जिसमें आपको टॉप मॉडल वाले सारे लुक्स मिल जाते हैं S optional variant petrol manual transmission में। पहले की बात करें तो पहले भी S optional variant ही सबसे वैल्यू फॉर मनी था, जिसमें आपको सनरूफ और सब कुछ टॉप मॉडल वाला लुक्स मिल जाता था। आज भी वही है जो आपके सामने खड़ी है। आज वीडियो में इसका डिटेल भी करेंगे, सब कुछ आपको बताऊँगा विद प्राइसिंग एंड ऑल। तो अगर चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छा लगेगा इस पक्का लाइक कर दीजिएगा। चलते हैं, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस गाड़ी के इंजन स्पेक्स से। तो इस गाड़ी में आपको मिल जाता है 1500 सीसी का petrol इंजन जो कि प्रोड्यूस करता है 113 bhp की पावर और 143 एनएम का टॉर्क, जो कि काफ़ी सही है इस कार के हिसाब से। चलते हैं, दिखा दूँ क्या क्या मिल जाता है। तो यहाँ से दिखा दूँ पूरा एंड टू एंड आपको कनेक्टेड डीआरएल्स मिल जाते हैं, बिल्कुल टॉप एंड्स की तरह, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लग रहे हैं। जो कि बड़ी सी आपको ग्रिल मिल जाती है, पूरी आपको यहाँ पे क्रोम की फिनिश मिल जाती है ग्रिल पे, जो आप देख सकते हैं। साथ साथ यहाँ पे आपको Hyundai का लोगो मिल जाता है। नीचे की बात करें तो आपको सिल्वर की गार्निशिंग में स्किड प्लेट मिल जाती है। साथ ही साथ आपको एलईडी का सारा सेटअप मिलता है। दिखा दूँ, इवन इंडिकेटर भी यहाँ पे आपको चलता है, सारा आपको एलईडी का सेटअप मिलता है। साथ साथ यहाँ पे आपको दिखाऊं हेडलैम्प्स का सेटअप ऐसा कुछ है, पूरा क्वाड हेडलैम्प्स मिलता है यहाँ पे आपको, हाई बीम लो बीम सब कुछ यहीं से वर्क करता है। फॉग लाइट नहीं दिया गया क्योंकि हेडलैम्प्स आपको नीचे दे दिया गया है, तो ये सब हटा दिया गया है। और ऐसा कुछ देखेंगे तो आप बोनेट पे पूरा कुछ ऐसा डिजाइन आता है। नो डाउट मुझे काफ़ी पसंद आई है गाड़ी के लुक्स। काफ़ी लोगों को मतलब ऐसा लग रहा है कि वेन्यू बना दी, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं, बट सामने से आप देखेंगे तो नो डाउट पहले वाले क्रेटा से काफ़ी इनहेंस किया गया है। चलते हैं साइड के ऊपर ना, तो साइड से आप देखते हैं कुछ ऐसी लगती है। सब कुछ स्टार्ट करेंगे उससे पहले आपको एक बार कीज़ दिखा दूँ। तो यहाँ से आपको देखते हैं कुछ ऐसा कि है पहले की तरह Hyundai का लोगो, लॉक अनलॉक और बूट स्पेस ओपन करने के लिए बटन यहाँ पे आप देखते हैं, दोनों स्मार्ट की मिलती है। इधर दिखाऊँ तो यहाँ पे आपको 17 इंचेस के यहाँ पे आप देखते हैं ग्लॉसी ब्लैक में अलॉय व्हील्स मिलते हैं इस वाले वेरिएंट से ही, जो कि काफ़ी क्लासी हैं। जिसकी टायर साइज की बात करें तो यहाँ पे आपको two fifteen sixty R seventeen का टायर प्रोफाइल मिलता है। फ्रंट और बैक दोनों में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं, चारों टायर्स में डिस्क ब्रेक मिलते हैं। और ए पिलर आपको पूरा ब्लैक आउट मिलता है, ब्लैक आउट ही आपको ओवरवे मिलता है, electrically adjustable and foldable with indicator जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। चलते हैं अब एक बार पूरा आपको साइड से लुक चेकआउट करा दूँ तो आप साइड से देख सकते हैं कुछ ऐसी है, ज़्यादा मेजर चेंजेस नहीं है साइड में, फ्रंट और बैक में फेसलिफ्ट में किया गया है। और ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो यहाँ पे आपको 190 नाइन्टी एम मिल जाती है पहले की तरह ही। क्रोम की लाइनिंग यहाँ पे आपको मिल जाती है। साथ साथ यहाँ पे आपको दिखा दूँ बॉडी कलर ही आपको सारे डोर हैंडल्स मिलते हैं, कीलेस एंट्री आपको ड्राइवर साइड वाले डोर पे मिलती है। बी पिलर भी आपको देख सकते हैं पूरा ग्लॉसी ब्लैक में मिलता है। और कुछ चीज़ें एसेसरीज का पार्ट है, जैसे ये जो रेन वाइजर्स हैं, क्योंकि ये डिलीवरी की गाड़ी है तो कुछ चीज़ें लग गई है, तो जो जो है अंदर भी मैं बता दूंगा। यहाँ पे आपको जो बाहर में है बस यही है। और इधर पे आप देखते हैं पूरा ग्रे की पूरी पहले की तरह सिल्वर की गार्निशिंग मिलती है। और सिल्वर में आपको ग्लॉसी सिल्वर में आपको यहाँ पे रूफ रेल्स मिल जाते हैं। साथ साथ यहाँ पे आपको दिखा दूँ बड़ा सा पैनोरामिक सनरूफ इस गाड़ी में आपको इसी वाले वेरिएंट से स्टार्ट हो जाता है। उधर आपको पियानो ब्लैक फिनिश में पूरा शार्क फिन एंटीना मिल जाता है। अब चलते हैं बैक की तरफ, इधर की ऑल ओवर सारी चीज़ें हो गई खत्म। तो अगर आपको बैक से लुक चेकआउट कराऊँ गाड़ी की तो आप बैक से देखते हैं कुछ ऐसी लगती है। थोड़ी लाइटिंग की प्रॉब्लम है, मतलब लाइट्स उतने नहीं जल रहे हैं, वरना आप सामने से देखेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है गाड़ी यहाँ पे थोड़ा। अब चलते हैं बैक की तरफ, आपको दिखाऊं बैक से तो पूरा आप देखते हैं कुछ ऐसी है, पूरा एंड टू एंड आपको कनेक्टेड टेल लैम्प्स बैक में मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी अमेजिंग लगते हैं। साथ साथ एलईडी का पूरा सेटअप इधर भी मिलता है, आप देखते हैं इंडिकेटर यहाँ पे जलता है। और ये जो फ्लिकर कर रहा है ये एफपीएस प्रॉब्लम की वजह से कर रहा है, वरना आप रियल लाइफ में देखेंगे तो पूरा एंड टू एंड कनेक्टेड जलता है। यहाँ पे आपको Hyundai का लोगो मिल जाता है प्लास्टिक के अंदर। और इधर की बात करें तो आपको रिवर्स कैमरा यहाँ मिल जाता है पहले की तरह ही। चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। और इधर की बात करें तो आपको दिखाऊँ, यहाँ पे आपको रिवर्स लाइट मिल जाता है। और नीचे की स्किड प्लेट की बात करें पीछे की भी तो ये भी आपको सिल्वर की गार्निशिंग में मिल जाती है। इधर आपको मिल जाता है क्रेटा का बैजिंग। और इस वाले वेरिएंट में आपको दिखाऊँ तो यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स मिलते हैं। और ऊपर दिखाऊँ तो इस वाले वेरिएंट में सब कुछ मिल जाता है आपको, rear wiper, defogger, high mount stop lamp, मतलब ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो कि मतलब आपको टॉप मॉडल वाला फील नहीं देगा, सब कुछ मिलता है। ऊपर आपको दिखाऊँ तो कुछ ऐसा व्यू आता है और वहाँ पे देखते हैं आप बड़ा सा पैनोरामिक सनरूफ भी आपको मिलता है इस गाड़ी में। और एक बार चलते हैं इस साइड से लुक चेकआउट करा तो आप देख सकते हैं क्या ही अमेजिंग लग रही है। बैक लुक की तो बात करें तो मुझे काफ़ी पसंद आया। पहले की थोड़ी बैक लुक बहुत राउंड थी गाड़ी, इस बार बहुत इनहेंस किया है, काफ़ी स्पोर्टी लग रही है बात करें तो, और काफ़ी ब्रॉड भी लग रही है। इधर की बात करें तो आपको 50 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी पहले की तरह मिल जाता है। अब सारी चीज़ें हो गई, एक बार आपको बूट स्पेस दिखा दूँ तो ओपन करते हैं इसको। तो यहाँ आप देख सकते हैं पहले की तरह ही 433 लीटर का बूट स्पेस है, जो कि काफ़ी अच्छा है। यहाँ थोड़ा सामान वामान रखा है तो पहले की तरह ही है। और यहाँ पर बात करें तो पार्शियल ट्रे आपको मिल जाता है, इसको ओपन करके दिखा दूँ आपको। तो अंदर कलर थीम में चेंज किया गया इंटीरियर में, तो आप वो सब भी दिखा दूँ। यहाँ पे पूरा ग्रे फिनिश मिलता है, पहले ब्लैक में आता था सब कुछ, तो यहाँ पे पूरा ग्रे वाइट का कॉम्बिनेशन कर दिया गया, तो आप पार्शियल ट्रे भी आपको ग्रे में मिलता है और उधर ऊपर आपको पूरा वाइट मिलता है। और बैक से पूरा आप देख सकते हैं कुछ ऐसा व्यू आता है गाड़ी में। अंदर भी कुछ चीज़ें एसेसरीज का पार्ट लगाएँगे, जैसे, जैसे सीट आप देख सकते हैं ब्लैक दिख रहे हैं, ग्रे वाइट का कॉम्बिनेशन रहता है। जो जो चीज़ें अंदर बता दूंगा आपको। और फिट एंड फिनिश की बात करें तो आप देख सकते हैं सब कुछ अमेजिंग है, कहीं भी आपको फिट एंड फिनिश में इशू नहीं आएगा इस गाड़ी में। पीछे यहाँ पे आपको हैलोजन में नंबर प्लेट लाइट मिल जाता है। अब सारी चीज़ें हो गई बाहर की खत्म, चलते हैं फटाफट से अब आपको इंटीरियर में लेके, फिर अब आपको इंटीरियर की सारी चीज़ें बताता हूँ। या सबसे पहले आपको दिखा दूँ, यहाँ पे आपको कीलेस एंट्री मिल जाता है जो मैंने बताया था। ओपन करते हैं ड्राइवर साइड वाला रो तो आपको दिखा दूँ फेसलिफ्ट में आपको ज़्यादा चेंजेस नहीं है, बस ये कलर कॉम्बिनेशन चेंज किया गया है। यहाँ पे आपको पूरा ग्रे वाइट का कॉम्बिनेशन जो मैंने बताया वो दे दिया गया है। सब कुछ यहाँ पे आपको हार्ड प्लास्टिक का सेटअप मिलता है इस वाले मॉडल में, कहीं भी सॉफ्ट टच नहीं मिलता। इधर की बात करें तो आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल एंड फोल्डेबल और के सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। लॉक अनलॉक बटन, चार पावर विंडोज़ मिल जाते हैं। इधर पे आपको चाइल्ड लॉक बटन, कुछ स्पेस रखने के लिए। इधर आपको सिल्वर की गार्निशिंग में ओपनिंग लीवर मिल जाता है, स्पीकर ट्विटर का सेटअप और बॉटल होल्डर भी पहले की तरह, मतलब कुछ चेंज नहीं है, बस कलर थीम में चेंज किया गया है मेनली जो भी है। इंटीरियर के डैशबोर्ड की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इंटीरियर में बहुत ज़्यादा इधर पे डैशबोर्ड पे चेंज किया गया है, वो सब अंदर चल के बात करेंगे। उससे पहले आपको सीट्स दिखा दूँ तो ये जो सीट्स हैं ये आपको सीट कवर लगाए गए हैं, वरना आप नॉर्मली देखेंगे तो ये वाला जो दिख रहा है आपको पीछे ग्रे वाइट के कॉम्बिनेशन में ऐसे सीट्स मिलते हैं ऑल ओवर पूरे गाड़ी में, जो इंटीरियर थीम में मिलता है। बस यहाँ पे जो, जो, जो बंदा गाड़ी ले रहा है उन्होंने लगा लिया है सीरीज, तो इसलिए मैं आपको वो चीज़ नहीं दिखा पा रहा हूँ। मैनुअली एडजस्टेबल सारे कंट्रोल्स मिलते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे भी आपको पूरा ग्रे का टच मिलता है। पूरा ब्लैक का मतलब फील हटा दिया गया है, सब कुछ ग्रे वाइट में दिया गया है। अब चलते हैं बाहर की सारी चीज़ें हो गई, अंदर बैठते हैं, अब सारी चीज़ें अंदर की बताता हूँ। कीज़ रख लेते हैं, इसको कर लेते हैं बंद, फिर आपको सारी चीज़ें बताता हूँ इस गाड़ी के इंटीरियर के बारे में।
सो गाइस आगे मैं इसके इंटीरियर में आपको फटाफट से दिखा दूँ ड्राइवर साइड बैठ का आपको ऐसा व्यू आता है, आप देख सकते हैं कुछ ऐसा व्यू आता है। काफ़ी क्लासी इंटीरियर इस वाले मॉडल में भी आपको मिल जाता है। सारी चीज़ें बताऊँगा, कुछ चीज़ें जो है एसेसरीज का पार्ट ऐड किया गया क्योंकि डिलीवरी की गाड़ी है, वो चीज़ें भी मैं आपको बता दूँगा। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं स्टेयरिंग से तो यहाँ पे आपको दिखा दूँ, ये जो है यहाँ पे आपको जैसे ये वाला प्लास्टिक में मिल रहा है, ऐसा ही स्टेयरिंग मिलता है। यहाँ पे ये एड ऑन किया गया है जो एसेसरीज में, क्योंकि डिलीवरी की गाड़ी है, वरना आपको पूरा ऐसे कलर में पूरा स्टेयरिंग व्हील मिलता है। यहाँ पे कोई भी लेदर रैप नहीं मिलता है। आए थे तो यहाँ पे दिखा दूँ डी कट मिलता है स्टेयरिंग व्हील इसमें मॉडल में भी। इधर आपको सिल्वर की गार्निशिंग मिल जाती है हुंडई के लोगों के साथ यहाँ पे हॉर्न मिलता है। इधर आए तो आपको टेलीफोनिक कंट्रोल सारे मिल जाते हैं voice commands modes and all volume up down button इधर आपको देख सकते हैं फेवरेट बटन मिल जाता है। इधर की बात करें तो यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल मिल जाता है, उसको सेट रीसेट करने के लिए यहाँ पे मिल जाता है। एमआईडी के सारे कंट्रोल मिल जाता है, यहाँ से आप ये सब चीज़ें कंट्रोल कर सकते हैं ट्रिप एंड ऑल इधर की बात करें तो ओके कैंसिल सारी चीज़ें मिल जाती है। साथ साथ इधर आपको दिखा दूँ तो इस वाले वेरिएंट से आपको टिल्ट के साथ साथ आपको टेलीस्कोपिक भी स्टेयरिंग मिल जाती है। आप आगे पीछे भी कर सकते हैं साथ साथ ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है इस प्राइस पॉइंट पर बात करें तो। डिस्प्ले की बात करें यहाँ पे जो एमआईडी की है तो ये भी आपको पूरा डिजिटल मिलता है टेन पॉइंट टू फाइव इंचेस का। यहाँ पे बात करें तो आपको स्पीडोमीटर मिल जाता है, इधर आपको आरपीएम मीटर मिल जाता है, इधर आपको फ्यूल की कैपेसिटी दिखाई जाती है, इंजन का temperature T P M S and all सारी चीज़ें इस गाड़ी में आपको मिल जाती है। यहाँ की बात करें तो आपको हेडलैम्प्स इस गाड़ी में दिखा दूँ, आपको ऑटो मिल जाते हैं, बट यहाँ पे वाइपर्स आपको ऑटोमेटिक नहीं मिलता है। इधर की बात कर लेते हैं तो आपको यहाँ पे दिखा दूँ, एट इंच का इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिलता है इस गाड़ी में आपको, जिसमें आपको एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले वायरलेसली कनेक्ट होता है। और यहाँ पे आपको सारे इंफोटेनमेंट स्क्रीन के मास्टर कंट्रोल्स मिल जाते हैं। और बहुत ही स्लीक कर दिया गया जो आप यहाँ देख रहे हैं इस वाले वेरिएंट में भी, काफ़ी स्लीक लग रहा है, बिल्कुल टॉप एंड्स की तरह, जैसे टॉप एंड्स में टेन पॉइंट टू फाइव इंच के दो डिस्प्ले आते हैं जो कि टच बिल्कुल बिल्कुल कनेक्टेड लगता है, वैसा वैसा ही वाला इसमें भी आपको फील मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है। सब कुछ इधर आपको हार्ड प्लास्टिक मिलता है, पूरा आपको बीज और ग्रे के कॉम्बिनेशन में, जो कि नया इंटीरियर का कॉम्बिनेशन है, काफ़ी अच्छा लग रहा है, जो ऑल ओवर आप देख सकते हैं। ए पिलर आपको व्हाइट में मिल जाते हैं। आए तेरे की साइड तो आपको दिखा दूँ, इसमें आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी मिल जाता है, साथ साथ आपको डुअल जोन भी मिल जाता है, आपको ऑन करके दिखा दूँ, जिसकी वजह से ड्राइवर साइड वाला और को पैसेंजर साइड वाला बंदा अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकता है। इस प्राइस पॉइंट में ये सब चीज़ें, सारी चीज़ें, ये एक ऐसा वेरिएंट है जिसमें आपको मैं बता रहा था आपको कि टॉप एंड्स वाले मोस्टली बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं जो आप देख ही सकते हैं यहाँ पे। इधर आपको हज़ार लैम्प का बटन मिल जाता है, इधर आपको दोनों साइड का टेम्परेचर अप डाउन करने के लिए, इधर आपको सारे डिफॉगर्स के सेटिंग्स, रिसर्कुलेशन मोड को ऑन ऑफ करने के लिए। इधर की साइड आ जाते हैं तो आपको दिखा दूँ, यहाँ पे आपको टाइप सी का एक चार्जर मिल जाता है, ट्वेल्व वोल्ट का एक सॉकेट इधर मिल जाता है, एक टाइप ए का चार्जर मिल जाता है और इधर आपको कुछ सामान वामान रखने के लिए जगह मिल जाती है। इधर आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे आपको पूरा पियानो ब्लैक फिनिश का ट्रीटमेंट मिलता है, सिक्स स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स मिल जाता है, क्योंकि मैनुअल में है, नीचे आप देख सकते हैं तीनों पैडल्स है तो ये मैनुअल मैनुअल गियरबॉक्स मिलता है। इधर आए तो आपको पूरा ग्रे का इंटीरियर दिया गया है जो आप देख सकते हैं यहाँ पे, नया जो कलर कॉम्बिनेशन है, दो कप होल्डर्स यहाँ पे मिल जाते हैं, हैंड ब्रेक इधर मिल जाता है। आर्मरेस्ट दिखा दूँ तो ये भी आपको पूरा लेदर में मिलता है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। और आर्मरेस्ट में स्पेस देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा है। इधर आया तो आपको इधर पे दिखा दूँ, यहाँ भी आपको कुछ स्पेस स्पेस सामान वामान रखने के लिए मिल जाता है। साथ साथ ग्लव बॉक्स दिखा दूँ तो यहाँ पे कुछ ऐसा है पहले की तरह ही, जिसका स्पेस काफ़ी सही है। बट नई चीज़ ये है कि यहाँ पे आपको कूल ग्लव बॉक्स मिल जाता है, जो कि काफ़ी सही है इस प्राइस पॉइंट पे। और सीट्स की बात कर लूँ तो जो मैं बताया था ये सब चीज़ें एसेसरीज है, जो सीट कवर्स है, डिलीवरी की गाड़ी है तो ये सब लगा दी गई है। वरना आपको जैसा ये कॉम्बिनेशन है ग्रे बीज और ब्लैक का, वैसा ही वाला पूरा कॉम्बिनेशन में आपको सीट्स मिलते हैं इस गाड़ी में।
ऑल ओवर अब सारी चीज़ें हो गई, इधर अब सिटिंग की बात कर लेते हैं तो आपको सिटिंग दिखा दूँ इस गाड़ी में, मेरी हाइट फाइव सिक्स है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं नी रूम कितना अच्छा है, लेग रूम कितना अच्छा है, अंडर थाई सपोर्ट में कोई इशू नहीं है। गाड़ी कंफर्टेबल नो डाउट काफ़ी है आगे से। इधर भी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी स्पेस है इस गाड़ी में। ये वाला डोर ट्रिम बिल्कुल इधर जैसा ही है सब कुछ जो आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन लग रहा है जो इधर की बात करें। आते के साथ दिखा दूँ आपको मैनुअल एडजस्टेबल I मिलता है। इधर आया तो आपको दिखा दूँ, यहाँ पे आपको सनवाइजर्स मिल जाता है, इधर आपको टिकट होल्डर मिल जाता है। इधर आया तो आपको सनग्लास होल्डर, दो आपको यहाँ पे एलईडी में लैंप्स मिल जाते हैं। इधर भी आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है सनवाइजर्स में। और इस मॉडल में सबसे अच्छी चीज़ ये है कि इसी मॉडल से आपको सनरूफ स्टार्ट होता है पैनोरामिक, जो कि आप देख सकते हैं कितना अच्छा लगता है इसी वाले वेरिएंट से। इसलिए ये वाला वेरिएंट ऐसा है जिसमें बहुत मतलब इस वेरिएंट का डिमांड रहता है और हमेशा से पहले से भी रहा है और फेसलिफ्ट में भी रहा है अभी भी, तो बहुत मुश्किल से मिलता है ये वेरिएंट और ये वाला वेरिएंट सच में बहुत वैल्यू फॉर मनी है। अब ऑल ओवर सारी चीज़ें होगी खत्म आगे की, चलते हैं फटाफट से पीछे, आपको पीछे से एक बार व्यू दिखाता हूँ गाड़ी का और सारी चीज़ें बताता हूँ पीछे से। सो गाइस आगे मैं पीछे पीछे आपको दिखा दूँ कुछ ऐसा आपको डैशबोर्ड का व्यू आने वाला है जो कि काफ़ी अच्छा है। ऊपर आपको बड़ा सा पैनोरामिक सनरूफ मिल जाता है इस वाले वेरियंट में, जो कि इस इस वेरिएंट के इंटीरियर को सच में चार चाँद लगा दे रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी फ्यूचरिस्टिक फील आएगा पीछे बैठने के बाद। स्टार्ट करते हैं क्या क्या मिल जाता है इस गाड़ी में, तो यहाँ से आपको दिखाना शुरू करूँ। दो एसी वेंट्स यहाँ पे आपको पीछे मिल जाते हैं। इधर आपको दो टाइप सी के चार्जिंग पोर्ट्स मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको जगह मिल जाती है जहाँ पे आप अपना फ़ोन चार्ज पे लगा के रख सकते हैं। बीच के हम की बात करें तो बिल्कुल छोटा सा आपको मिलता है, जिसकी वजह से बीच में भी बंदा काफ़ी कंफर्टेबली इस गाड़ी में बैठ सकता है। आप देख सकते हैं कहीं भी इशू नहीं आने वाला है और काफ़ी अच्छा व्यू भी आने वाला है। साथ साथ ये पैनोरामिक सनरूफ के साथ जो बहुत मज़ा आएगा जो बंदा बैठेगा पीछे। अब सिटिंग की बात करें तो ये वाली सीट मैंने पीछे करके रखी है, ये वाली नॉर्मली एडजस्टेड है। आपको दोनों साइड बैठ के बता दूँ कैसा स्पेस रहने वाला है। सबसे पहले इधर साइड बैठ जाते हैं, आपको दिखा दूँ कुछ ऐसा नहीं रूम बचता है, मेरे हाइट फाइव सिक्स है, उसके बाद मेरे लिए लेग रूम में भी कोई इशू नहीं है, अंडर थाई सपोर्ट में भी कोई इशू नहीं है। नो डाउट ऐसी गाड़ियों में आप आगे बैठ जाएँ पीछे बैठ जाए आपको कोई इशू नहीं आने वाला है। एक बार आपको इधर भी बैठ के दिखा देता हूँ, इधर की भी सिटिंग आपको बता दूँ कैसी है। नॉर्मल एडजस्टेड में तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ ऐसी नी रूम बच जाती है जो कि काफ़ी सही है मेरे हाइट के हिसाब से। सिक्स फुट वाला भी बंदा काफ़ी कंफर्टेबली बैठ सकता है। अंडर थाई सपोर्ट में भी कोई इशू नहीं है, लेग रूम में भी कोई इशू नहीं है। और ऑल ओवर जो इंटीरियर का व्यू आता है इस गाड़ी में बैठ के यहाँ से बहुत ही अमेजिंग आता है। बी पिलर की बात करें तो ये भी आपको वही कॉम्बिनेशन मिलता है। साथ साथ पीछे की डोर ट्रिम की बात कर लें तो यहाँ पे आपको सेम वही कॉम्बिनेशन मिलता है, बीच ग्रे और ब्लैक का, जो काफ़ी अच्छा है। इधर आपको ब्लाइंड्स मिल जाते हैं जो आप देख सकते हैं, सन ब्लाइंड्स, जो कि आपको धूप से काफ़ी प्रोटेक्ट करेंगे। और चलते हैं पीछे की सिटिंग की बात कर लेते हैं तो आपको दिखा दूँ पीछे की मतलब सीट्स की, तो यहाँ पे आपको दिखा दूँ, यहाँ पे आपको एसेसरीज के पार्ट है, ये सब यहाँ पे लगा हुआ है, वरना आपको इसी कॉम्बिनेशन में सीट मिलते हैं। बट बट बता दूँ आपको जो चीज़ें हैं तो दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको पीछे मिल जाती है। सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट रेशियो में आती है, सीट्स बेंड हो जाती है सिक्सटी फोर्टी में। साथ साथ आपको थ्री पिन सीट बेल्ट इस गाड़ी में मिल जाता है। वो अगर ये सीट कवर्स नहीं लगे होते तो आपको बिल्कुल ऐसे कॉम्बिनेशन में पीछे के सीट्स होते, वो यहाँ पे लग चुके हैं तो आपको बता दिया मैंने जो भी चीज़ें हैं। और ऑल ओवर पूरी गाड़ी का कुछ ऐसा व्यू आता है बैठने के बाद जो आप देख सकते हैं, काफ़ी अमेजिंग है। अब सारी चीज़ें हो गई खत्म, चलते हैं फटाफट से आगे प्राइसिंग एंड और की बात कर लेते हैं इस गाड़ी के बारे में।
सो गाइस ये था Creta facelift 2024 S optional petrol का रिव्यू मेरे साइड से, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आई। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस गाड़ी के एक्स शोरूम प्राइस के बारे में। तो ये गाड़ी आपको एक्स शोरूम मिल जाती है लखनऊ में 14.32 लैक्स की, और ऑन रोड प्राइस की बात करें तो 16.53 लैक्स में आपको ऑन रोड मिल जाती है, साढ़े सोलह लाख में। इतने अच्छे इंटीरियर के साथ बाहर आप देखते हैं टॉप एंड वाले लुक्स, पैनोरामिक सनरूफ, सारी चीज़ें मिल जाती है टॉप एंड वाले जो डे टू डे लाइफ में काम आती है। तो उस हिसाब से आप देखेंगे तो मुझे काफ़ी पसंद आई गाड़ी गाइस। आप बताइएगा आपको कैसी लगी और वीडियो अच्छा लगा गाइस तो please like comment subscribe to my channel. मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye.